हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। I hope friends आप ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही ज़्यादा प्रयोग में लाए जाने वाले एक antibiotic injection के बारे में जानेंगे, जिसका नाम है Amikacin injection. यह injection जनरली प्रैक्टिशियन का पसंदीदा injection में से एक है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को subscribe और वीडियो को Like करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि नई वीडियो आती है तो वो आपको जल्द से जल्द मिल जाए। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इसके यूजेस क्या हैं, इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, इसको लगाने का सही तरीका क्या है, ये किन किन बीमारियों में यूज़ किया जाने वाला injection होता है, इसकी एमआरपी क्या है और जी की स्ट्रेंथ जो है कितनी स्ट्रेंथ में आपका ये अवेलेबल होता है और क्या हमें क्या क्या सावधानी रखनी है इस injection से। फिर आज की इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे। चलिए दोस्तों, फाइनली हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। Amikacin injection आपका एक अमीनो ग्लाइकोसाइड एक injection है। यह आपके ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic injection होता है, जो मुख्य रूप से क्लिनिक तथा हॉस्पिटल में डॉक्टर द्वारा प्रयोग में लिया जाता है। फ्रेंड्स, अब हम बात करें इसकी स्ट्रेंथ की, तो फ्रेंड्स ये आपका सौ एम जी, दो सौ एम जी और पाँच सौ एम जी में आपका आता है। ये आपका दो एम एल की स्ट्रेंथ में बनाया जाता है। फ्रेंड्स, अगर बात करें इसे एम आर पी की, तो आपका ये पाँच सौ एम जी का injection आता है, ये आपको समथिंग अस्सी रुपये से लेके हंड्रेड रुपये के बीच में मिल जाता है। फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं हमें इस injection से क्या-क्या सावधानियाँ रखनी हैं। फ्रेंड्स, यदि कोई प्रेग्नेंट वुमेन है तो उसको यह injection नहीं लगाना है। यदि कोई मरीज़ है, उसकी किडनी डिसीज़ है, उसकी किडनी ख़राब हो चुकी है, किडनी में कोई प्रॉब्लम चल रही है, तो भी इस injection को नहीं लगवाना है। यदि कोई पेशेंट है, उसको डायरेटिक दवाइयाँ चल रही हैं, एंटीबायोटिक दवाइयाँ चल रही हैं, तब भी उस पेशेंट को ये injection नहीं लगवाना है। फ्रेंड्स, ग्लूकोज की किसी भी बोतल में ये मिलाया नहीं जाता है, क्योंकि आपका ये अमीनोग्लाइकोसाइड होता है। और आपको बता दूं दोस्तों, इसको आप जब भी किसी injection के साथ में मिलाते हो तो ये आपकी मिल्की फॉर्म सॉल्यूशन ले लेता है, ये दूध की तरह दिखने लगता है, इसलिए इस injection को मिलाया नहीं जाता है। अब फ्रेंड्स, हम फाइनली बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, इसका यूज कैसे हमें करना चाहिए और किस बीमारियों में किया जाता है। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है, ये एक antibiotic injection होता है, तो आपके ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन में यूज करने वाला एक injection होता है। फ्रेंड्स, यदि बोन की जो जॉइंट है उनमें इन्फेक्शन हो गया है, तब भी हम injection का यूज़ इन्फेक्शन को दूर करने के लिए करते हैं। यदि कोई मरीज़ है, उसके पेट में इन्फेक्शन हो गया है, तब भी हम injection का यूज करते हैं। मोस्टली डॉक्टर इस injection का यूज करते हैं। आपकी एक डिसीज़ होती है, इसको हम टाइफॉइड फीवर बोलते हैं। इसमें क्या होता है, जो हमारी इंटेस्टाइनल होती हैं उन पर इन्फेक्शन हो जाता है, तो उस इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस injection का यूज डॉक्टर मोस्टली करते हैं। फ्रेंड्स, मेनिनजाइटिस, ये आपकी मस्तिष्क तथा स्पाइनल कॉर्ड की में जो इन्फेक्शन हो जाता है उस हम बीमारी को कहते हैं, उस डिसीज़ को हम मेनिनजाइटिस कहते हैं। फ्रेंड, इसमें क्या होता है, मस्तिष्क और स्पाइनल कॉर्ड में इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको ठीक करने के लिए भी इस injection का यूज़ किया जाता है। pneumonia, pneumonia हो जाता है बच्चों को या बड़ों को, तब भी ये मोस्टली injection यूज किया जाता है। यूटीआई यानी कि urinary tract infection हो गया है किसी व्यक्ति को, पेशाब में जलन रहती है, तब भी इस injection का यूज किया जाता है। और फ्रेंड्स, आपका blood में इन्फेक्शन हो जाना, आपके blood में इन्फेक्शन हो गया है तब भी हम injection का यूज़ करते हैं। एक आपकी H D R T B होती है, ये आपकी टीबी की तरह ही एक बीमारी होती है, इसमें पेशेंट की सांस वगैरह फूलने लगती है, तब भी इस injection का हम मोस्टली यूज करते हैं और डॉक्टर द्वारा यूज में लाया जाता है। फ्रेंड्स, ये तो हो गए इसके यूजेस। और हम बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स की, तो फ्रेंड्स आपको बता दूं ये आपकी ये क्या होता है, आपके यूरिन प्रॉब्लम को बढ़ा देता है। इससे ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, आपके हाथ पैर कांपने लगते हैं, आपके किडनी संबंधित अब कोई भी समस्या हो सकती है। और जहां आपको ये injection लग रहा है आईवी या आईएम, तो injection site पे आपको ये प्रॉब्लम दे सकता है, स्वेलिंग भी आ सकती है, रेडनेस हो सकती है। और फ्रेंड्स, इसका एक और साइड इफेक्ट होता है, आपको सुनने में असमर्थता रहेगी, आपको सुनने में थोड़ी प्रॉब्लम रहेगी, ये इसका एक साइड इफेक्ट्स होता है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इसकी डोज की, तो फ्रेंड्स आपको बता दूं ये आपका आईएम और आईवी दोनों ही रूट से लगाया जाता है। इसको आईएम आप यानी कि आप इंट्रामस्कुलर लगा सकते हैं, आईवी यानी कि इंट्रावेनस भी आप इसको लगा सकते हैं इजीली भी किसी भी पेशेंट को। फ्रेंड्स, ये आपका ये आपका पाँच सौ एम जी, सौ एम जी में आता है और आपका दो सौ एम जी में भी आता है। फ्रेंड्स, इसको डॉक्टर मोस्टली किसी भी पेशेंट के बॉडी वेट और एज को कैलकुलेट करके लगाया जाता है। फ्रेंड्स, आपको बता दूं ये आपका 15 मिलीग्राम पर केजी पर डे यूज़ में किया जाता है। धन्यवाद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।